हेलो एवरीवन, वेलकम बेक तु माई चैनल, आई मिलते हैं आपसे एक नई जानकारी के साथ में, वो है इव टीजिंग, तो महिलाओं के साथ बढ़ते अपरादों के साथ में इव टीजिंग जो एक एहम होता है, जो कि आए दिन हमें देखने को मिलता है, और इसके लिए हम सारणванगे किस्टान को लेलो चाहे वो बसे अंठों या मेत्रो स्टेशन या रेल्वे स्टेशन हो या अठ्रेटर हो या फिर मालो मेला हो या कोई भी एजुकेशनल इस्ट्यूट हो जैसे के कोचिंग वगरा है तो कोई भी ऐसी सारवजिनिकस्तान या रास्ता हो रास्ते में रास्ता भी सारवजिनिकस्तान है वहां पर यह इस तरीके की हरकते होती है कि जो है महिलाओं पर गंदे कमेंट करना भद्दे कमेंट करना और सीटी बजाना उन पर अफशब्द बोलना गंदी हरकते करना उनको गलत निगाओं से घूरना मतलब ऐसे किसी भी सब्द का प्रियोग करना जिनसे उनकी सेल्फ रिस्पेक्ट को एफेक्ट पड़ता है तो इस तरह की हरकतें जो होती है वो इव लोजिकली तो इफेक्ट पड़ता ही पड़ता है और यह मामले कभी कभी तो बढ़के आगे सुसाइट तक पहुंच जाते हैं तो मेरी उन महिलाओं से यह बहुत बड़ी रिक्वेस्ट है कि वो स्टार्टिंग से ही नमुद्दों को हलके में ना ले बिलकुल हलके में ना तो हमारे इंडियन कॉंस्टिटूशन में भारती शामिधान में इसके लिए कौन सा कानून मनाए गया है तो इंडियन पैनल कोड के हिसाब से IPC की धारा 509 लगती हैं इंडिजिंग के लिए जिसके अंतरगत अपरादी को एक साल तक ही सजा जो की तीन साल तक बढ़ाई ज जरूर करें लेकिन होता क्या है नॉर्मली हमारे समाज में हमारी सोसाइटी में जो लड़किया है अभी हाई स्कूल इंडर रिया गेजुशन स्टार्टिंग हुआ है उनका तो उनको इस तरह की लौ की कानून की बिलकुल भी जादकारी नहीं होती है और वो इस तरह के प्रच्छन नहीं ले सकती है नहीं ले पाती है क्योंकि उन्हें किसी लौ की जादकारी नहीं है और यह अपराद बहुत ही आगे बढ़ते जाते हैं जो की एक बड़ा लूप ले लेते हैं जिससे की गल्स की जो है मैलाओं के साइकलोजिकली एफेक्ट पड़ता है साथ-स मुद्धे इतने बढ़ते जाते हैं उसको समझ में नहीं आता है कि वो इस चीज के लिए क्या करें और यह मुद्धे सुसाइट तक बहुंच जाते हैं तो मेरी गल्सी रिक्वेस्ट है कि इस व्लॉग के बारे में जरूर पड़े जरूर जाने और मेरे वीडियो को देखे कि अगर कुछ समझ में आ रहा है आपको तो इस तरह के अपराग को बिल्कुल भी टॉल्रेट ना करें उनके साथ बिल्कुल भी कंप्रोमाइज ना करें अगर आपको लगता है कि आपके साथ ऐसा कोई अपराग हो रहा है तो इसके प्रती जरूर एक्शन लें तो दोस्तो तो यह थी इव टीचिंग के बारे में बहुत थी महात्पूर जनकारी और आपको अगर मेरा वीडियो थोड़ा सा वी अच्छा लगा हो तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए और ज